दोस्तों कैसे हैं आप सभी? सभी अच्छा कर रहे होंगे। मैं बताऊं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। वीडियो अच्छा लगे तो CKD stock market news channel को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बटन को प्रेस कर देना। चलिए शुरू करते हैं।
अगर अभी तक आपने मेरा प्लेलिस्ट को चेक नहीं किया है तो प्लेलिस्ट जरूर चेक करें, और प्लेलिस्ट का नाम रहेगा stock market classes. उसको चेक करेंगे तो मैंने वहां पर बताया है कि mutual fund में किस तरीके से आप invest कर सकते हैं। एक छोटी सी एसआईपी से तैंतीस रुपए पर डे से भी आप एक बड़ा कॉर्पस को क्रिएट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट की हैबिट डालिए, तो मैंने वहां पर बताया हुआ है। आज मैं जिस mutual fund की बात करूंगा उसका नाम है quant small cap fund direct plan growth. मैं स्मॉल कैप की इस समय चर्चा कर रहा हूं आपके सामने। पर डे मैं एक साढ़े तीन बजे हर रोज एक नया mutual fund की अनबॉक्सिंग करता हूं, पूरी तरीके से ब्रेकडाउन करता हूं कि mutual fund का सेक्टर क्या है, इसका फंड मैनेजर की क्वालिफिकेशन क्या है, साथ ही साथ एनएवी क्या है, किस सेक्टर में invest करते हैं, कौन-कौन से शेयर्स में लगा हुआ है, कौन सा शेयर नीचे गिर सकता है, कौन सा शेयर अच्छा है, कौन सा शेयर रिटर्न दे रहा है, कौन सा शेयर नहीं दे रहा है। क्योंकि आपको यहाँ से भी मतलब नहीं होता है क्वांट स्मॉल कैप से, मतलब इस चीज़ से होता है कि वो शेयर में, क्योंकि अगर वो शेयर गिरता है तो अल्टीमेटली आपका जो फंड है उस पर भी दिक्कतें आ जाती हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं क्वांट स्मॉल कैप के बारे में। एनएवी थोड़ा सा महंगा है, एक सौ तिरपन रुपए का एनएवी है। और अगर मैं बात करूं इसके ऑल टाइम तो 16.26% के सीएजीआर के हिसाब से इसने रिटर्न अभी तक लोगों को बना के दिया है, 16% के सीएजीआर के हिसाब से। मेरे मित्रों, सीएजीआर का मतलब सबको पता होगा, चक्रवृद्धि ब्याज समझ लो आप इसको, ठीक। और जो ये direct plan ग्रोथ है, इससे पहले मैं बताना चाहूंगा कि आप Regular plan को ना लेके direct plan सेलेक्ट करें, वो एक ठीक रहता है क्योंकि उस पर आपका बहुत सारा कमीशन बचता है। और किसी भी mutual fund एजेंट हो या mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर हो, उससे mutual fund लेने से अच्छा है कि आप डायरेक्ट invest करें, चाहे paytmmoney, ग्रो या फिर कोई भी थर्ड पार्टी ऐप, जो भी आपको पसंद है, लेकिन डायरेक्ट invest करें। अगर आपको ऐप चलाने में दिक्कत होती है तो मेरा mutual fund classes का वीडियो देखो, मैंने पूरा वहां पर बताया है प्रोसेस। अल्टीमेटली आप यूट्यूब से सर्च करेंगे, वहां से भी आप सीख सकते हैं, या अपने बच्चों से पूछे। आजकल बच्चे तो बहुत इंटेलिजेंट है, आप उनको वो भी आपको सिखा देंगे दो चार मिनट में, और सबको आ जाता है धीरे धीरे से। टेक्नोलॉजी से थोड़ा अटैच रहना पड़ेगा, क्या करें, टेक्नोलॉजी से आप दूर नहीं हो सकते हैं। चीज़ें अब बहुत सारी चीज़ें बदल गई हैं, तो अपडेट रहना भी जरूरी है। 2013 में ये mutual fund हाउस आया था। 2013 से लगा के अभी तक का इस फंड हाउस ने आपको, क्वांट ने आपको 16.26% के सीएजीआर के हिसाब से बनाते हुए रिटर्न दिया है। 2013 10 23, 10 सालों में 16% के हिसाब से रिटर्न दिया है, तो कोई दिक्कत वाली बात है नहीं यहाँ से। और इसी के साथ साथ जो इनका स्कीम जो मैनेज कर रहे हैं, जो फंड मैनेजर है इसके, Sanjeev Sharma ji and Vasav Sehgal ji and Ankit AP ji, बहुत बढ़िया इनकी क्वालिफिकेशन है। अगर इनके एक्सपीरियंस की बात करें तो बहुत तगड़ा एक्सपीरियंस है इनका। तो क्योंकि एक फंड मैनेजर लोग कहते हैं इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है, क्योंकि फंड मैनेजर मेरा मानना है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्योंकि फंड मैनेजर ही एक ऐसा है कि जैसे कोई शेयर अगर वहाँ परफॉर्मेंस नहीं देगा, नहीं दे रहा होगा, तो फंड मैनेजर अगर वो उसको टाइम से पहले एनालिसिस कर ले तो वो एग्जिट हो सकता है। अगर वो एग्जिट कर लेगा तो कहीं ना कहीं mutual fund पे इंपैक्ट कम आता है। ये होता है, एक फंड मैनेजर को हमेशा प्रोएक्टिव होना चाहिए रादर देन समझ सकते हैं आप। और रिस्क की बात करेंगे, mutual fund is subject to market risk, read all schemes related documents carefully. किसी भी mutual fund में invest करने से पहले या शेयर में invest करने से पहले मेरा यही मानना रहता है कि आपको जब तक उस mutual fund पे पूरी तरीके से ट्रस्ट ना हो जाए, एक रिलेशनशिप उस mutual fund हो या उस शेयर से हो, एक क्रिएट ना हो जाए, जब तक आपको पूरा एक अंदर से ही आएगा। जब आप किसी शेयर के साथ या mutual fund के साथ एक टाइम स्पेंड कर लेते हैं दो से चार महीने का, तो एक भरोसा हो जाता है कि हाँ ये मेरा आइटम है, बस इस तरीके से, ठीक है। और इसी के साथ साथ स्कीम की बात करेंगे, पॉइंट सिक्स टू परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। मैंने एक्सपेंस रेशियो पे भी फोकस किया है कि कहीं ना कहीं एक परसेंट से कम एक्सपेंस रेशियो रखा जाए। कैश होल्डिंग की बात करेंगे, फाइव पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट का कैश होल्ड करके चलते हैं। ग्रोथ प्लान है, जो बेंचमार्क लिया है निफ्टी स्मॉल कैप दो सौ पचास total return index fund, open end fund है। देखिए अगर आपने एक साल से पहले, अगर आपने जैसे आज invest कर दिया और एक साल से पहले अगर आपको फंड की जरूरत पड़ गई बाई चांस, तो आप एग्जिट होंगे mutual fund से, और अगर आप एग्जिट हुए तो आपसे एक, एक परसेंट का एग्जिट लोड ले लिया जाएगा, ठीक है। और जो ये कवर करते हैं वो consumer staples, financial services, chemicals और कंस्ट्रक्शन सेक्टर को ये कवर करते हैं, और कुछ अदर सेक्टर है उसमें आपका पैसा उनतालीस परसेंट डिप्लॉय रहता है। केमिकल सेक्टर के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा मेरे मेरे मित्रों कि केमिकल सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिसने 2021 और 22 में रिटर्न बना के लोगों को बिल्कुल नहीं दिया है। ऑलमोस्ट केमिकल सेक्टर से रिलेटेड जितने भी स्टॉक्स है, मैक्सिमम स्टॉक 40% से नीचे गिर चुके हैं। बहुत बेहतरीन से बेहतरीन स्टॉक भी केमिकल सेक्टर के गिर गए हैं। तो आपकी नज़र केमिकल सेक्टर से रहना चाहिए, क्योंकि हर वक्त कोई ना कोई सेक्टर पॉजिटिव में नहीं रहता है, कोई ना कोई सेक्टर नीचे रहता है। पर हर कहते हैं ना, सभी के एक दिन अपना, एक दिन अपन का भी दिन आएगा, तो एक दिन केमिकल सेक्टर का भी दिन आएगा। और जो लोग इस समय केमिकल सेक्टर में invest कर रहे होंगे, होप्स हो कि आने वाले समय में उनको बेहतरीन रिटर्न देखने को मिलेंगे। देखिए आईटीसी जैसी दिग्गज कंपनी में लार्ज कैप में भी थोड़ा पैसा इन्होंने रखा हुआ है, अच्छी चीज़ है। इसीलिए इस फंड का जो CAGR है वो सोलह परसेंट रहा, क्योंकि लार्ज कैप में भी पैसा है। आईटीसी जैसे शेयर जो है हर साल दस परसेंट से ऊपर रिटर्न ही नहीं देते किसी को, और किसी किसी साल तो रिटर्न ही नहीं देते, लेकिन हाँ गिरते नहीं अगर मार्केट गिरता है, ये बचा के रखते हैं आपके पोर्टफोलियो को। IRB infrastructure, other RBL bank, Punjab national bank. जी हाँ, पंजाब नेशनल बैंक ने लोगों को पैसा बना के दिया है इस साल, इस साल बहुत बेहतरीन बना के दिया पंजाब नेशनल बैंक ने। Himachal futuristic communication limited, India cement limited, Hindustan copper, TV eighteen broadcast, Archean chemical. Archean chemical तो बिल्कुल नई कंपनी है और इसने भी अच्छा पैसा लोगों को आईपीओ के, आईपीओ में भी बना के दिया, चालीस परसेंट के आसपास लोगों को मिल गया था return. Bikaji foods international limited, ये बीकाजी ने लोगों को रिटर्न तो आईपीओ के टाइम नहीं दिया, परंतु उसके बाद में अच्छा रिटर्न बना के दिया। Aegis logistics, EID, Eve Perry and Arvind and Ambuja cement, Just Dial, Caplin Point, Anand Rathi and Shri Renuka sugar. Sugar देखिए एक ऐसा सेक्टर है जहां पर सर्दी में स्पेशली आपकी नजर शुगर सेक्टर पे होना चाहिए, क्योंकि गन्ने की जो पैदावार है वो सर्दी में होती है। तो जो शुगर से रिलेटेड शेयर है उस पर आपकी नजर होनी चाहिए, क्योंकि गन्ने की पैदावार सर्दी में होती है और सर्दी में स्पेशली शुगर सेक्टर पे नजर होनी चाहिए, क्योंकि जब शुगर सेक्टर चलता है तो चाहे वो रेणुका शुगर हो या फिर आपका बलरामपुर चीनी हो, ठीक है, ये सारे शेयर बहुत तेजी से इंपैक्ट करते हैं। Stylam industries, Man infra construction limited, Praj industries पे भी आपका फोकस होना चाहिए। और देखना है कि आपने इससे पहले अगर मेरा यूटीआई स्मॉल कैप वाला वीडियो देखा होगा तो उस फंड ने भी प्राज इंडस्ट्रीज के अंदर इन्वेस्टमेंट किया था, ग्रेनुअल्स, लेकिन उस फंड का इन्वेस्टमेंट टू परसेंट के आसपास था, इनका one point five zero percent के आसपास है। ग्रेनुअल्स इंडिया ने अच्छा रिटर्न लोगों को बना के दिया है। Punjab alkalis, Jindal stainless and Rashtriya chemicals, Jais engineering, blue star ने ब्लू स्टार हो गया, वोल्टास हो गया, लोगों का पैसा ब्लू स्टार तो वोल्टास तो बारह सौ रुपये से लगा के सात साढ़े सात सौ के आसपास घूम रहा है, और ब्लू स्टार ने भी लोगों को कुछ खास पैसा बना के दिया नहीं है, तो 1.15% है। यही कुछ रीजन है जिसकी वजह से इसका 16% रिटर्न आ रहा है। Bharatiya dynamics, Pricol, union bank of India, Patanjali foods बहुत बेहतरीन रिटर्न बना के दिया। Nitin spinners, VRL logistics, Tata coffee, Tata coffee ने भी लोगों को अच्छा रिटर्न बना के दिया। हालांकि सुना है कि टाटा कॉफी टाटा कंज्यूमर से मर्ज हो जाएगा, उसके बाद देखेंगे किस तरीके से ये जो फंड मैनेजर है इनके किस तरीके से इसको रखते हैं। Century textile, Manappuram finance, Marksans pharma, Sahyog Multibase, Orient paper, KSB, Taj GVK hotels, Himadri speciality and Suzlon. Suzlon energy पे स्पेशली आपकी नजर होनी चाहिए अगर आप शेयर मार्केट में भी इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि ये कंपनी एक ऐसी कंपनी है कि जहां पर टर्न अराउंड देखने को मिल रहा है। किसी जमाने में सुजलॉन एनर्जी मेरे भाई चार सौ रुपए का शेयर मिलता था, उसके बाद ये छह रुपए तक गया, और अगर 2020 की बात करेंगे तो दो रुपए भी इवन इस कंपनी ने टच करा सुजलॉन एनर्जी ने। परंतु अब मैनेजमेंट नया मैनेजमेंट है, नए जमाने का मैनेजमेंट है कंपनी का, इसके साथ साथ जो मैनेजमेंट का जो क्वालिफिकेशन है वो बहुत ज़्यादा उनको इंटरेस्ट भी रहता है, प्लस उसके साथ साथ उनका जो मैनेजमेंट है इंक्यूबेटर्स भी उन्होंने मैनेज किए हैं। तो इसके साथ साथ कहीं ना कहीं उनके अंदर पावर है कि कंपनी को टर्न अराउंड हम कर सकते हैं, लॉस मेकिंग से प्रॉफिट मेकिंग बना सकते हैं। और सुजलॉन एनर्जी एक ऐसा कंपनी है जिसने जो लॉस मेकिंग थी प्रॉफिट भी इस कंपनी ने इस साल दिखा दी है, और दूसरा जो इनका राइट इशू था वो भी पूरा भरा। इसका मतलब है राइट इशू का मतलब होता है जो पुराने शेयर होल्डर होते हैं उनको ही चांस दिया जाता है। 1200 करोड़ का राइट इशू था, पूरा का पूरा भर गया। इसका मतलब है जो इसके शेयर होल्डर है ना उनको भी इस कंपनी के ऊपर ट्रस्ट होगा। तो पॉइंट सेवन जीरो परसेंट है, तो हो सकता है इस कंपनी का चार से पांच सालों में सत्तर से अस्सी रुपए भी टारगेट आ जाए, नो डाउट, पर कुछ कह नहीं सकते क्योंकि टर्न अराउंड बिजनेस है तो कुछ भी हो सकता है। Neuland laboratories limited, Gulsan, Garware, TV Today network, Minda corporation. Minda corporation तो ऐसा कंपनी है ये एक, मिंडा एक लाख रुपए 2012 में डाला होगा, आज की डेट पे उसके अकाउंट में एक करोड़ के आसपास है। West Coast paper mills limited, तो कुछ ये कंपनियां हैं जहां पर आपका पैसा रहता है। देखिए मैं बहुत डीपली आपको बता देता हूं हर शेयर से हर शेयर से रिलेटेड, वो इसलिए बताता हूं कि क्यों, क्यों अगर इसके पांच शेयर भी खराब हो गए ना तो कहीं ना कहीं आपका पूरा पोर्टफोलियो, आपका पूरा पोर्टफोलियो लेके डूब जाएगा। इस वजह से आप भी बड़े ध्यान से सुना करो ये सारी चीजें, क्योंकि आपको भी सीखने को मिलता है। ठीक, canara Rubeco small cap fund, अगर आपको ये फंड पसंद नहीं आता है तो कुछ नए हैं तो कुछ मैं अल्टरनेट भी आपको देता हूँ। Canara Robeco small cap fund direct plan growth, मैं कैनरा रुबेको पर भी एक स्पेशल वीडियो लेकर आऊंगा। Bank of India small cap fund direct plan growth, इसने भी बेहतरीन रिटर्न लोगों को बना के दिया है।
तीन साल में thirty nine point two zero percent के सी ए जी आर के हिसाब से रिटर्न इसने दिया है। Nippon India small cap fund direct plan growth, इसने भी थर्टी फाइव परसेंट तीन साल में रिटर्न जनरेट करके दिया है Nippon India small cap fund direct plan growth. तो ये तीन अल्टरनेट रहे। इसी के साथ साथ आइए चलिए क्वांट से रिलेटेड बात कर ले। 2580 करोड़ का असेट अंडर मैनेजमेंट है टोटल। small cap fund था ये, और small cap fund में रिस्क रहता है, ये आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ साथ अगर मैं पूरा क्वांट की बात करूंगा, पंद्रह हज़ार सात सौ अड़सठ करोड़ का असेट अंडर मैनेजमेंट है टोटल। उनचास स्कीम को मैनेज करते हैं, स्कीम कम चल रही है, लेकिन जो ये एएमसी है ये एक लोगों को, लोगों के ऊपर अभी ट्रस्ट बिल्डअप कर रही है। जैसे कि लोग बताते हैं कि आज भी पराग पारिख के अंदर लोगों को कम ट्रस्ट आता है as compare to S I P, S B I बात कर लें, निप्पॉन बात कर लें, यूटीआई बात कर लें, यहाँ पर लोगों को ट्रस्ट होता है क्योंकि पुरानी कंपनियां लोगों को भरोसा ऑलरेडी दिला चुकी हैं। परंतु अगर पराग पारिख देख लें, क्वांट देख लें, तो इन पर लोगों को कम ट्रस्ट होता है। तो इसकी वजह से तो लेकिन लोगों को ट्रस्ट बिल्डअप कर रही है, लोगों को ये कंपनी रिटर्न भी दे रही है, तो आने वाले समय में भी अच्छा रिटर्न दे सकती है। तो ये फ्रेंड्स मेरा कंप्लीट वीडियो रहा क्वांट से रिलेटेड। नेक्स्ट वीडियो मेरा Nippon, Parag Parikh, S B I blue chip सभी के बारे में वन बाय वन करके वीडियो अनबॉक्सिंग करता हूँ। तो बने रहिए CKD stock market news channel के साथ। अपना रिव्यू आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालें कि किस तरीके से आप मैनेज करते हैं अपने फंड को। वन थाउजेंड सब्सक्राइबर का मेरा टारगेट है, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर रखें। फिर मिलेंगे फ्रेंड्स एक नए mutual fund के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।